Hello friends, welcome all of you. हम लोग Examination की प्रिपरेशन तो कर ही रहे हैं और जैसा कि हम लोगों को मालूम है कि एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ चुका है और इस बार का जो पैटर्न रहेगा वो आपको मालूम है कि बिल्कुल डिफरेंट रहेगा। हालांकि यहाँ पर अगर देखा जाए तो जो ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चंस रहेंगे इनका वेटेज कुछ ज़्यादा रहेगा, तो इसलिए आ, मैं आप लोगों को यह बता देना चाहता हूँ कि आप ऑब्जेक्टिव्स प्रश्नों पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करें, चाहे वो फिल इन the blanks के लिए ही क्यों ना हो या फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ही क्यों ना हो। तो हम लोग आ, इस सिलसिला को आगे बढ़ाते हुए हम लोग जो है ना ऑब्जेक्टिव्स प्रश्नों पर ज़्यादा यहाँ पर फोकस करेंगे। तो आज का जो आपका टॉपिक रहेगा वो आपके biology सब्जेक्ट का पहला जो चैप्टर है LIFE PROCESSES, और इससे संबंधित हम लोग यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव्स प्रश्न है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। Which of the following has the longest small intestine? तो आप लोगों ने पहले भी पढ़ा होगा कि लॉन्गेस्ट स्मॉल, अ, जो होता है ना, इसमें किसका इंटेस्टाइन होता है। तो यहाँ पर दो इंटेस्टाइन है, अ, जो है लॉन्गेस्ट, अ, जो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन है और लार्ज इंटेस्टाइन है। तो अगर हम देखें तो क्या वो कार्निवोर हैं या ओमनीवोरस हैं, हर्बीवोर हैं या ऑटोट्रॉफ हैं। तो आपको बता दिया गया था कि जो हर्बीवोरस होते हैं अर्थात जो, अ, जो वेजिटेरियन होते हैं, वेजिटेरियन जैसे कि, अ, जैसे कि काउ हो गया या फिर गॉट हो गई या ह्यूमन हो गया। तो यहाँ पर हालांकि ह्यूमन तो यहाँ पर <clears throat> जो है ओमनीवोरस हैं, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो हर्बीवोरस स्पेशली, तो हर्बीवोरस जो होते हैं ना, अर्थात जो साग पत्ती खाने वाले जो जानवर होते हैं, इनका जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है वो सबसे ज़्यादा लंबा होता है, क्योंकि जो साग सब्जियां होती हैं ना उसको पचाने के लिए, अ, काफ़ी लंबा समय चाहिए। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बनता है वह है हर्बीवोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं 72, the process of obtaining food by amoeba is known as. तो अमीबा जिस प्रोसेस से भोजन को ग्रहण करता है, क्या वो डायलिसिस के थ्रू या साइटोकाइनिन्स के थ्रू या फैगोसाइटोसिस या अमियोबेसिस के थ्रू। तो यहाँ पर जो है ना एक टर्म है, देखिए डायलिसिस तो होगा नहीं, अ, क्योंकि डायलिसिस के बारे में आपको मालूम है कि वहाँ पर जो है ना ह्यूमन के ब्लड का प्यूरिफिकेशन होता है। तो यहाँ पर अगर आप फागोसाइटोसिस को देखें तो एक टर्म आपने, अ, बुक में पढ़ा होगा फागोसाइटोसिस। तो ये फागोसाइटोसिस है, अ, जिसके, अ, थ्रू जो है ना अमीबा, अ, भोजन को, फूड को ऑब्टेन करता है। तो ये टर्म आपको ध्यान रखना है, phagocytosis. It means the process of obtaining food by amoeba is known as phagocytosis. Okay, uh, now next question, The organism having parasitic mode of nutrition, तो पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन इनमें से कौन करता है? देखिए यहाँ पर आपने अलग-अलग मोड ऑफ न्यूट्रिशन को पढ़ा है, ठीक है, ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो होता है, या फिर <clears throat> यहाँ पर अगर देखें पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, तो यहाँ पर अगर देखें ऑप्शन तो पेनिसिलियम, प्लाज्मोडियम, पैरामीशियम और पैरोट। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर बात किया जाए तो यहाँ पर जो प्लाज्मोडियम है, <clears throat> तो प्लाज्मोडियम जो होते हैं ना वो आ, कैसे आ, किस तरह का जो है न्यूट्रिशन करते हैं, तो पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं। देखिए प्लाज्मोडियम क्या है, एक पैरासाइट है, और ये प्लाज्मोडियम जो है ना आपको मालूम है कि ये मच्छरों के डंक में पाया जाता है और इसके द्वारा जो है ना ये प्लाज्मोडियम के थ्रू ही जो है मलेरिया जैसी बीमारी हो सकती है। तो यहाँ पर ये प्लाज्मोडियम क्या है कि वो जब मच्छर के द्वारा जो है ना जब वो ह्यूमन बॉडी में जाता है तो फिर ह्यूमन बॉडी में ही वह जो है ग्रो करने लगता है। तो इसको हम लोग जो है ना पैरा जो है पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहेंगे। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बनता है वो प्लाज्मोडियम है। तो ये एक तरह का पैरासाइट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। 74 क्वेश्चन है कि one of the following organism has a saprophytic mode of nutrition. तो सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कौन करता है? आ, क्या वो मशरूम है या मलेरियल पैरासाइट है, लीक है, आ, या फिर लीच? यहाँ पर दो ऑप्शन यहाँ पर और है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो सैप्रोफाइटिक, तो सैप्रोफाइटिक क्या हो गया, ये मशरूम हो जाएगा। देखिए सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में क्या होता है कि कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो सड़े गले पदार्थ जो होते हैं, खास करके अगर आप बोल सकते हैं कि डेड प्लांट या फिर डेड एलिमेंट के जो एनिमल है उसके बॉडी से जो है ना वो न्यूट्रिशन को ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पर अगर देखें आप तो one of the following organism has a saprophytic mode of nutrition, तो इसमें जो है ये मशरूम होगा। तो ये राइट आंसर, जैसा कि आप जानते हैं मशरूम खास करके उन जगहों में उगता है जहाँ पर जैसे वो जो है पुआल वगैरह जो सड़े गले जो जैसे पदार्थ होते हैं, जैसे कुछ पुरानी लकड़ियां हैं, उससे ये उग जाता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर बनता है मशरूम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। The length of small intestine in human adult is about. तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ह्यूमन का जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है उसका लेंथ कितना होता है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन को अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर 75 का आंसर 6.5 मीटर बनता है। तो साढ़े छः मीटर लगभग जो है ह्यूमन इंटेस्टाइन, जो ह्यूमन इंटेस्टाइन में देखिए यहाँ पर दो प्रकार का इंटेस्टाइन है, तो आपको कंफ्यूज यहाँ पर नहीं होना है कि स्मॉल इंटेस्टाइन का जो लेंथ है वो ज़्यादा है और जो लार्ज इंटेस्टाइन है उसका लेंथ लगभग डेढ़ मीटर है। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूजन होगा कि लार्ज इंटेस्टाइन है तो लार्ज होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। स्मॉल इंटेस्टाइन जो है स्मॉल इंटेस्टाइन का लेंथ यहाँ पर ज़्यादा होगा, 6.5 मीटर होगा। ये फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, the process of digestion, the process of digestion of food in human begins in. तो ह्यूमन का जो डाइजेशन होता है वो कहाँ से स्टार्ट होता है? तो जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा जो डाइजेशन होता है ना वो हमारे माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि आप जानते होंगे कि जैसे जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं ना वो जो है माउथ से ही डाइजेस्ट होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बनता है वो माउथ हो जाएगा कि the process of digestion of food in human begins in mouth. तो ये राइट आंसर बनता है mouth. Okay, now next question 77 देखिए, the process of digestion in humans is completed. अब यहाँ पर स्टार्ट को आपने देखा कि माउथ से स्टार्ट होता है। अगर हम लोग देखें कि कंप्लीट कहाँ पर होता है, तो कंप्लीट अगर आप देखें तो ये कंप्लीट, अ, जो है अगर, अ, यहाँ पर ऑप्शन देखें, अ, क्या वो आइसोफेगस है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, या फिर स्टोमक है, या फिर लार्ज इंटेस्टाइन है। तो, अ, जैसा कि आपका यहाँ पर ऑप्शन है, अगर आप बी ऑप्शन को देखें स्मॉल इंटेस्टाइन, तो आपको मालूम होगा कि एट लास्ट जो हमारा, अ, जो यहाँ पर फूड है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जो है, अ, वहाँ पर ऑब्टेन कर लिया जाता है। जो भी इम्पोर्टेंट वहाँ पर न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसको, अ, हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में, अ, जो वहाँ पर, अ, जो विली होती है उसके द्वारा वहाँ पर विलाई आप कह सकते हैं, विली या विलाई जो है उसको, अ, क्या करता है, उसके द्वारा जो है ना वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो एट लास्ट जो है ना जो कंप्लीट डाइजेशन होता है वो ह्यूमन में वो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है small intestine. Okay, next question को देखते हैं। क्वेश्चन है in human digestive system bile is secreted by. तो आपको यहाँ पर बत-, पूछा गया है कि बाइल जो होता है ना, एक तरह का ये जूस, बाइल जूस है, ये कहाँ से सिक्रेट किया जाता है। तो अगर देखें तो यहाँ पर, अ, आप देखें ऑप्शन पैनक्रियाज, लीवर, किडनीज और एक ऑप्शन है स्टोमक। तो यहाँ पर पूछा गया है कि बाइल जो है वो कहाँ से सिक्रीट किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो बाइल है ना वो लीवर से, अ, जो है सिक्रीट किया जाता है, लेकिन यहाँ पर ये स्टोर नहीं होता है। आपको ध्यान रखना है कि बाइल जो है वो कहाँ से, कहाँ से सिक्रीट होता है, तो बाइल जो है वो लीवर से सिक्रीट होता है। तो इस फैक्ट को आपको यहाँ पर, अ, ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर बनता है वो है लीवर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन है कि two of the following organisms have holozoic mode of nutrition, this organisms are. तो अब इनमें से कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसमें कि होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है? तो क्या वो पैरामीशियम है, प्लाज्मोडियम या प्लाज्मोडियम या पैराकीट? तो यहाँ पर अगर आप ऑप्शन को देखें तो para, uh, parachaete and paramecium, paramecium and parasite. तो देखिए यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है, अगर फर्स्ट ऑप्शन को देखें तो पैरामीशियम एंड प्लाज्मोडियम। देखिए प्लाज्मोडियम को आपने पढ़ा कि जो है ना ये एक पैरासाइट मोड ऑफ न्यूट्रिशन को करता है, तो यहाँ पर ये तो आपका ऑप्शन गलत हो गया। पहले तो आप यहाँ पर होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को समझ लीजिए कि होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहने का मतलब है कि ऐसा न्यूट्रिशन जिसमें कि एक कंप्लीट डाइजेशन के थ्रू जो है यहाँ पर, अ, जो है न्यूट्रिशन होगा। जैसे कि सबसे पहले इंजेशन, ठीक है, इंजेशन, फिर डाइजेशन, ये सारा प्रोसेस होगा, फिर एब्जॉर्प्शन होगा, फिर इजेशन होगा। तो ये सारा प्रोसेस के थ्रू, अ, जो भी ऑर्गेनिज्म फूड को ऑब्टेन करता है और, अ, जो है उसको डाइजेस्ट करता है, वो होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन वो करता है। तो यहाँ पर प्लाज्मोडियम, अ, तो पैरासाइट मोड ऑफ न्यूट्रिशन करता है। यहाँ सेकंड ऑप्शन में भी प्लाज्मोडियम को डाल दिया, ये भी गलत हो गया। अगर आप थर्ड, अ, फोर्थ ऑप्शन को देखें तो यहाँ पर पैरासाइट दे दिया, तो पैरासाइट तो वो होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन नहीं करता है। तो अगर आप सी ऑप्शन को देखें तो सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। यहाँ पर पैराकीट और ये जो आपका, अ, ऑप्शन है पैरामीशियम, तो पैराकीट और पै-, पैरामीशियम ये दोनों जो है ना होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को करता है। जैसा कि आप जानते हैं कि अमीबा और पैरामीशियम ये दोनों जो है ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ये भी जो है होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन है the autotrophic mode of nutrition requires. अब ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है? Carbon dioxide and water, chlorophyll, sunlight या ऑल ऑफ दिस। तो आपको मालूम है कि ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो है वो प्लांट्स करते हैं और, अ, प्लांट्स, अ, जनरली जो है प्लांट्स करते हैं, लेकिन इसमें जो है इसको क्या-क्या चाहिए, कौन-कौन सा जो है न्यूट्रिशन इनको चाहिए। तो यहाँ पर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करने के लिए, अ, जो है जो ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं, इसको जो है यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, वाटर चाहिए, क्लोरोफिल भी चाहिए और सनलाइट भी चाहिए। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बनता है वो ऑल ऑफ the above होता है, ठीक है। तो इस फैक्ट को आपको ध्यान रखना है कि फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में अगर आप देखें तो यहाँ पर carbon dioxide, water, chlorophyll, sunlight, तो ये सभी ऑप्शन जो है आपके सही हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन है the correct order of steps occurring in nutrition in animal. तो आपको यहाँ पर बताना है कि एनिमल में, अ, जो एनिमल जो है ना वो किस तरह का न्यूट्रिशन करते हैं, होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं। तो एनिमल में जो, अ, फूड को गेन करने का या उसको डाइजेस्ट करने का जो स्टेप्स होता है वो क्या-क्या होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें, पहला अगर ऑप्शन को देखें इंजेशन एब्जॉर्प्शन, तो ये गलत हो गया क्योंकि सेकंड में यहाँ पर एब्जॉर्प्शन दे दिया, क्योंकि अभी तो डाइजेस्ट हुआ ही नहीं तो एब्जॉर्ब कहाँ से होगा। अगर आप बी ऑप्शन को देखें तो यहाँ पर इंजेशन है, फिर जो है डाइजेशन है, फिर यहाँ पर एसिमिलेशन दे दिया, तो ये एसिमिलेशन भी गलत हो गया, पहले एब्जॉर्प्शन होता है फिर एसिमिलेशन होता है। अगर आप सी ऑप्शन को देखें तो सी ऑप्शन में देखिए पहला ऑप्शन है इंजेशन, फिर है डाइजेशन, फिर है एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन और एट लास्ट है इजेशन। तो यहाँ पर जो है ना सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, क्योंकि सबसे पहले फूड को, जो फूड है ना उसको कंटेन करेगा, उसके बाद जो एनिमल है फूड को कंटेन करेगा, उसके बाद उसको डाइजेस्ट करेगा, फिर उसको एब्जॉर्ब करेगा और फिर जो है एसिमुलेट करेगा। एसिमुलेट कहने का मतलब है जो भी न्यूट्रिएंट्स को उन्होंने लिया उसको वो अपने डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में उसको भेजेगा, और एट लास्ट जो होता है इजेशन, जो भी यहाँ वेस्ट मटेरियल है उसको बॉडी से बाहर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो है आपका राइट आंसर जो है वो सी बनता है, तो इस फैक्ट को आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन है in human digestive system the enzymes pepsin and trypsin are secreted respectively by. अब देखिए आपसे पूछा जा रहा है ना कि पेप्सिन और ट्रिप्सिन जो है वो कहाँ से सिक्रीट होगा। तो देखिए पेप्सिन और ये जो ट्रिप्सिन है, तो आप पढ़े होंगे कि जो हमारा स्टोमक है, अगर आप यहाँ पर पहला ऑप्शन को देखें तो यहाँ पर पेनक्रियाज और लीवर है, तो यहाँ पर पेनक्रियाज और लीवर ऑप्शन नहीं होगा, लीवर तो बाइल जूस को सिक्रेट करता है। अगर आप स्टोमक को देखें और सैलिवरी ग्लैंड्स को देखें तो हमारा जो स्टोमक है यहाँ पर आपको मालूम है कि यहाँ पर ये पेप्सिन और ट्रिप्सिन एंजाइम को सिक्रीट कर, सॉरी ये जो है ना आपका ये यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा स्टोमक एंड पैनक्रियाज, ठीक है। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो फोर्थ हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो पैनक्रियाज है ना वो ट्रिप्सिन एंजाइम को सिक्रेट करता है, ट्रिप्सिन और पेप्सिन एंजाइम, और पेप्सिन जो है यहाँ पर स्टोमक जो है वो पेप्सिन एंजाइम को सिक्रेट करता है और पैनक्रियाज जो है वो ट्रिप्सिन एंजाइम को सिक्रेट करता है। तो ये आपको फैक्ट यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये फोर्थ ऑप्शन जो है ये आपका सही आंसर हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन है 83, when carrying out the starch test on a leaf, why is it important to boil the leaf in alcohol. तो बताइए कि स्टार्च को जब हम uh, किसी भी uh, जो पेड़ की पत्ती है जब हम उसमें स्टार्च टेस्ट करते हैं तो उसको जो है ना बॉईल करना क्यों ज़रूरी है, अल्कोहल में ही बॉईल करना क्यों ज़रूरी है। देखिए क्या होता है कि जो भी यहाँ पर जो स्टार्च होता है, ठीक है, तो स्टार्च में, अ, क्या होता है कि हमें सबसे पहले इसे जो है ना क्लोरोफिल को हटाना होता है, क्योंकि, अ, जैसे देखिए जो स्टार्च टेस्ट होता है लीफ में वो कैसे पता चलेगा, why is it, it, is it important to boil the leaf in alcohol. अब अल्कोहल में ही इसे बॉयल करने की क्यों ज़रूरत है, तो हम क्या करते हैं ना उसके अंदर जो क्लोरोफिल होता है उसको हम लोग हटा देते हैं, इसलिए सबसे पहले हम लोग उसको बॉयल करते हैं ताकि हमें पता चले कि उसमें जो है वो स्टार्च, अ, जो है बनता है या नहीं बाद में, ठीक है, क्योंकि, अ, क्लोरोफिल रहेगा तभी वो स्टार्च बन पाएगा, क्योंकि क्लोरोफिल के ही जरिए जो है ना वो सनलाइट को एब्जॉर्ब करेगा फिर फूड बनाएगा। तो क्लोरोफिल को अगर हम लोग हटा दें तो वहाँ पर स्टार्च नहीं बन पाएगा। तो इसलिए स्टार्च के टेस्ट के लिए जो है ये इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर क्लोरोफिल को हटाया जाए। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन बनता है वो है सी, तो to remove the chlorophyll. Okay, next question पर आते हैं 84, the pancreatic juice contains enzymes which digest. देखिए पैनक्रिएटिक जूस जो है ना वो कौन सा एंजाइम को कंटेन करता है, तो पैनक्रिएटिक जूस में आपको बताया गया कि यहाँ पर पैनक्रिएटिक जूस जो है यहाँ पर, अ, अगर आप देखेंगे तो पैनक्रिएटिक जूस, अ, जो है ना जो क्या डाइजेस्ट करता है ये पूछा जा रहा है। तो अगर आप पैनक्रियाज में देखेंगे तो जो वहाँ पर ट्रिप्सिन एंजाइम है वो जो है ना साथ ही साथ वहाँ पर, अ, मतलब, अ, जो प्रोटीन्स है, फैट्स है और कार्बोहाइड्रेट्स है, तीनों का डाइजेशन जो है पैनक्रिएटिक जूस के थ्रू हो जाता है। तो यहाँ पर आपको ये फैक्ट ध्यान रखना है कि pancreatic juice contains enzymes which digest proteins, fats and carbohydrates. So the right answer is D option. Okay, so यहाँ पर आपका राइट आंसर डी बन जाता है, तो इसको आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को अगर हम लोग देखें तो ये क्वेश्चन है, अ, जो है 85, uh, which of the following is the correct statement regarding bile. अब बाइल के बारे में आपको बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। क्या बाइल जो है secreted by bile duct and stored in liver, क्या बाइल जो है वो <clears throat> यहाँ पर क्या वो हमारे, अ, डक्ट जो बाइल डक्ट से, अ, जो है सिक्रीट होता है और लीवर में स्टोर होता है, तो ऐसा तो नहीं है। हाँ, जो आपको मालूम होगा कि <clears throat> बाइल जो है वो लीवर से सिक्रीट होता है, लेकिन यहाँ पर लिखा है सिक्रेटेड बाय बाइल, तो ये ऑप्शन गलत है। अगर आप बी ऑप्शन को देखें, secreted by gall bladder and stored in liver, तो ये भी जो है ना आपका ऑप्शन गलत हो जाता है। अगर आप नेक्स्ट ऑप्शन को देखें, secreted by liver and stored in bile duct, देखिए बाइल डक्ट में नहीं होता है, यहाँ पर जो स्टोर होगा ना वो गॉल ब्लैडर में होता है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो डी है कि, अ, बाइल जूस जो है वो लीवर के द्वारा सिक्रेट होता है और गोल ब्लैडर में क्या होता है वो स्टोर होता है। तो इस फैक्ट को आपको ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सिक-, bile juice secreted by liver and stored in gall bladder. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं 86, where are the proteins first digested in alimentary canal. तो एलिमेंट्री कैनाल में प्रोटीन सबसे पहले कहाँ पर डाइजेस्ट होता है? क्या स्मॉल इंटेस्टाइन, ऑइसोफेगस, माउथ या फिर स्टोमक? तो अगर हम लोग 86 को देखें तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बनता है वह है हमारा स्टोमक। स्टोमक में जो है पेप्सिन एंजाइम जो है सिक्रीट होता है। अगर आप देखेंगे तो ये क्या करता है, प्रोटीन्स को डाइजेस्ट करता है। तो सबसे पहले जो प्रोटीन का डाइजेशन होता है वो स्टोमक में होता है। इसके बाद आगे भी जो है यहाँ पर पेनक्रियाटिक जूस में भी होता है, लेकिन सबसे पहला यहाँ पूछा जा रहा है तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो स्टोमक होगा। आप क्या करें, यहाँ पर आप एक काम कर सकते हैं कि वीडियो को पॉज करके पहले आप आंसर को आ, सोच लें या फिर अपनी कॉपी में आंसर को लिखें और फिर यहाँ पर जो है ना आ, राइट आंसर को देखें। तो इससे जो है ना आप खुद का जो है इवेल्युएशन कर सकते हैं कि आप कितना यहाँ पर आ, जानते हैं, आपने कितना नॉलेज इस चैप्टर से गेन किया है। ओके, तो ये काम आप कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। 87 क्वेश्चन है कि the inner lining of stomach is protected by one of the following from the harmful effect of hydrochloric acid. तो जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे स्टोमक में एक खतरनाक एसिड है जिसको कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ये कॉन्सेंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड, अगर ऐसा कहा जाता है कि अगर इसे जो है आप निकाल कर अगर अपने हाथों में डाल दिया जाए तो ये जो है ना इसको गला सकता है। लेकिन हमारे बॉडी में जो हमारा स्टोमक है वो स्टोमक जो है इस इस एसिड को कंटेन करता है, लेकिन फिर भी वह जो है वहाँ पर सुरक्षित है। तो इसके पीछे क्या कारण है? तो यहाँ पर जैसा कि क्वेश्चन पूछा गया है कि which of the यहाँ पर आ, नहीं, यहाँ पर पूछा गया है कि the inner lining of the stomach is protected by one of the following form of, form the harmful effect of hydrochloric acid. तो यहाँ पर वो कौन सा इनर लाइन है या कौन सा वो कंटेंट है जो हमारे स्टोमक को प्रोटेक्ट करता है। अगर आप देखें यहाँ पर सेकंड ऑप्शन को, तो यहाँ पर जो म्यूकस है वो म्यूकस क्या करता है कि वो वहाँ से जो है ना वो कंटिन्यू जो है आ, हमारा जो यहाँ पर एसिड है हाइड्रोक्लोरिक एसिड उसको कंटिन्यू वो न्यूट्रल करते रहता है। तो यहाँ पर म्यूकस के कारण ही जो है हमारे बॉडी का स्टोमक का जो वाल होता है वो प्रोटेक्टेड होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, which part of alimentary canal receives bile from the liver. अब बाइल जो है ना, बाइल यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एलिमेंट्री कैनाल जो है वो बाइल को रिसीव करता है, लीवर से रिसीव करता है, कहाँ पर रिसीव करता है?
अगर आप देखें तो जो बाइल जो है वो कहाँ से रिसीव किया जाता है, आ, मतलब कि सबसे पहले तो आप जानते हैं कि लीवर से सिक्रीट होता है, फिर गोल ब्लैडर में जाकर स्टोर होता है, उसके बाद जो है ना ये बाइल जूस हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। तो यहाँ पर जो, अ, राइट आंसर बनता है ये स्मॉल इंटेस्टाइन होगा कि जो बाइल जूस है वो कहाँ पर जाता है, वो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि which part of alimentary canal receives bile from the liver, तो बाइल को रिसीव कौन करता है, स्मॉल इंटेस्टाइन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें, which of the following component of our food is digested by an enzyme which is present in saliva as well as in pancreatic juice. तो अगर आप देखें तो इसमें से कौन सा कंटेंट है हमारे फूड का जो हमारे सैलिवा के द्वारा जो है ना इसको डाइजेस्ट किया जाता है, साथ ही साथ पैनक्रिएटिक जूस से भी जो है ये डाइजेस्ट होता है। तो अगर आप देखें कार्बोहाइड्रेट्स, तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो आपको मालूम है कि हम हमारे जो यहाँ पर हमारा जो माउथ है वहीं से जो है इसका डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। तो राइट आंसर बनता है आपका यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट। ओके, सो यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन को अगर हम लोग देखें तो ये जो है, अ, 89 का यहाँ पर पहले, पहली बात तो यहाँ पर राइट आंसर कार्बोहाइड्रेट बन जाता है। ओके, सो <clears throat> आगे अगर हम लोग बात करें तो और भी कुछ, अ, क्वेश्चंस हैं। अगर आप देखें जैसे कि 90 नंबर के क्वेश्चंस हैं कि if the saliva is lacking in salivary amylase, uh, then which of the following process taking place in the, uh, buccal cavity will be affected. तो यहाँ पर आपसे, अ, जो पूछा जा रहा है, अ, कि इसमें से कि अगर सैलिवा, अ, जो है लैकिंग इन सैलिवरी एमाइलेज, अगर सैलिवा में सैलिवरी एमाइलेज जो है वो ख़त्म हो जाए या कमी पड़ जाए उसकी, तो which of the following process taking place in buccal cavity will be affected. तो इनमें से कौन सा जो है प्रोसेस जो है वो अफेक्ट होगा, वो प्रभावित होगा। तो अगर यहाँ पर हम लोग ऑप्शन को देखें, यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बनता है वो है बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, uh, which of the following are, uh, the, uh, correct functions of two components of pancreatic juice, trypsin and lipase. तो आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा फंक्शन है, कौन सा सही फंक्शन है, अ, जो कि, अ, two component of pancreatic juice trypsin and lipase के द्वारा यहाँ पर जो है होता है। तो यहाँ पर ट्रिप्सिन और लाइपेज के द्वारा क्या जो है क्या डाइजेस्ट होता है। अगर फर्स्ट ऑप्शन को देखें तो trypsin digest proteins and lipase carbohydrates.
देखिए, ये जो ऑप्शन है कि करेक्ट फंक्शन पूछा जा रहा है। अगर आप यहाँ पर डी ऑप्शन को देखें कि trypsin digest proteins and lipase, lipase emulsified fats, तो ये ऑप्शन सही है, क्योंकि यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है वो लिखा है लाइपेज जो है कार्बोहाइड्रेट्स को डाइजेस्ट करता है, तो ये गलत है, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो है वो एमाइलेज के द्वारा डाइजेस्ट किया जाता है। अगर आप देखें तो ट्रिप्सिन डाइजेस्ट इमल्सिफाइड फैट्स, तो बी ऑप्शन भी गलत हो गया क्योंकि ट्रिप्सिन प्रोटीन्स को डाइजेस्ट करेगा। सी ऑप्शन देखें ट्रिप्सिन डाइजेस्ट स्टार्च, तो ये भी गलत हो गया क्योंकि ट्रिप्सिन प्रोटीन, प्रोटीन को डाइजेस्ट करेगा। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर सही बनता है, क्योंकि फोर्थ ऑप्शन को अगर आप देखें तो फोर्थ ऑप्शन में लिखा है कि trypsin digest proteins and lipase emulsified fats को डाइजेस्ट करता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर बन रहा है वो ऑप्शन डी बन रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। 92, the oxygen liberated during photosynthesis by green plants comes from. तो जो ऑक्सीजन जो लिबरेट किया जाता है फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में प्लांट्स के द्वारा, तो वो कहाँ से आता है? अ, अगर हम लोग देखें क्या वो ग्लूकोज से आता है, वाटर है, या कार्बन डाइऑक्साइड, या फिर क्लोरोफिल। तो आपको मालूम है कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के लिए प्लांट्स को वाटर चाहिए, तो वाटर जो है ना वो वहाँ पर टूट कर वहाँ पर वो ऑक्सीजन को जो है वो लिबरेट, अ, जो है होता है प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू। तो ऑक्सीजन जो लिबरेट होता है फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू वो जो है वाटर से आता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर बन रहा है वो वाटर बन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए 93, which of the following is an incorrect statement. तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट इनमें से कौन सा है? Energy is essential for life process, क्या LIFE PROCESS के लिए एनर्जी चाहिए? बिल्कुल चाहिए, सही बात है। Organisms grow with time, organism जो है समय के साथ ग्रो करता है, ये भी सही बात है। Movement of molecules does not take place among cells. अच्छा बताइए, क्या यहाँ पर, अ, जो सेल्स होता है उसमें मॉलिक्यूल्स जो होते हैं क्या वो, अ, सेल्स में क्या मूवमेंट नहीं करते हैं, ऐसा इस स्टेटमेंट में लिखा हुआ है। तो देखिए ऐसी, ऐसी बात नहीं है, जो सेल्स है ना उसमें मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो मूव करते हैं। अगर डी ऑप्शन को देखें, organism must repair and maintain their body, सही बात है, ये भी फैक्ट सही है कि जो ऑर्गेनिज्म होते हैं अगर उसको कहीं चोट लग जाए तो उसको रिपेयर करने की ज़रूरत होती है, अपने बॉडी को मेंटेन करने की ज़रूरत होती है। तो 93 ऑप्शन का यहाँ पर, अ, जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी, क्योंकि यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, और यहाँ पर लिखा है कि movement of the molecules does not take place among cells, तो ऐसा नहीं है, सेल्स में भी मूवमेंट होता है। अब देखिए 94 क्वेश्चन को देखें, the internal energy, cellular, uh, energy, uh, जो इंटरनल एनर्जी है या फिर आप इसको सेल्यूलर एनर्जी बोलें, रिजर्व इन ऑटोट्रोफ। तो ऑटोट्रोफ्स में जो इंटरनल एनर्जी है वो कहाँ पर रिजर्व रहता है? तो अगर आप यहाँ पर ऑप्शन देखें, प्रोटीन्स, फैटी एसिड, जो ग्लिसरॉल है, स्टार्च। तो मैं आपको बता दूं कि सेल्स में जो है ना, जो इंटरनल एनर्जी होती है ऑटोट्रॉप्स में, वो स्टार्च के रूप में जो है उसको संग्रहित कर लेती है। देखिए क्या होता है कि जब उसको फूड की, मतलब ऑटोट्रॉप्स को, प्लांट्स को जब फूड की ज़रूरत नहीं होती है तो वो अपने फूड को जो है स्टार्च के रूप में उसको स्टोर कर लेता है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बन रहा है वो बन रहा है स्टार्च। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं 95, which of the following events does not occur in photosynthesis. Photosynthesis में क्या नहीं होता है? Conversion of light energy into chemical energy. देखिए ये तो होता है क्योंकि आपको मालूम है कि लाइट एनर्जी लिया जाता है, फिर उसको जो है फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो है, उसको जो है ज़रूरत पड़ती है एनर्जी की, तो वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ये फैक्ट सही है। अगर बी ऑप्शन को देखें 95 में, तो reduction of carbon dioxide to carbohydrates, तो क्या यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होता है? बिल्कुल होता है। देखिए रिडक्शन का जो, देखिए दो प्रोसेस होता है ना, एक ऑक्सीडेशन होता है, एक रिडक्शन होता है। रिडक्शन कहने का मतलब है कि ऑक्सीजन का टूटना, और ऑक्सीडेशन में क्या होता है, ऑक्सीजन का जुड़ना। तो यहाँ पर रिडक्शन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड टूटते हैं, तो यहाँ पर रिडक्शन तो होता है, ये प्रोसेस भी होता है। अब यहाँ लिखा है जो नेक्स्ट ऑप्शन है oxidation of carbon to carbon dioxide, ऐसा नहीं होता है, कार्बन में कार्बन डाइऑक्साइड जुड़ता है, ये फैक्ट जो है वो गलत है। तो 95 का जो यहाँ पर सी ऑप्शन है कि oxidation of carbon to carbon dioxide, कि कार्बन में ऑक्सीजन जुड़ता है, ये गलत कथन है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बनता है वो सी बनता है। तो ये जो है आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। So right answer is option C. D option को देखें, absorption of light energy by chlorophyll, तो ये फैक्ट सही है, आपको पता है कि क्लोरोफिल जो है वो लाइट एनर्जी को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। 96 क्वेश्चन को देखते हैं, the opening and closing of the stomatal pores depends upon. तो जो स्टोमेटल जो पोर है, जो स्टोमेटा होता है, आपको मालूम है जो प्लांट्स होते हैं उसकी जो लीफ होती है ना, उसमें स्टोमेटा होती है, जो स्मॉल उसमें होल होता है ना, टाइनी होल्स जो होते हैं उसको स्टोमेटा कहते हैं। तो स्टोमेटा जो, स्टोमेटल जो पोर्स होता है वो उसके ओपनिंग और क्लोजिंग वो किस पर डिपेंड करता है? आ, क्या वो ऑक्सीजन, क्या water in guard cells, temperature, concentration of CO two in stomata. तो यहाँ पर आपको बताया गया है, पहले भी आप पढ़ चुके होंगे कि जो गार्ड सेल्स होता है ना, वो गार्ड सेल्स स्टोमेटल पोर्स के ओपनिंग और क्लोजिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है कि water in guard cells. Next question को देखते हैं 97, most of the plants absorb nitrogen in one of the following form, this is. तो जो ज़्यादातर प्लांट्स होते हैं वो नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं, proteins, nitrates and nitrites, urea, और नेक्स्ट ऑप्शन है आपका एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन।
देखिए जो ज़्यादातर प्लांट्स होते हैं ना वो नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं। कैसे, मतलब आ, किस फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है नाइट्रेट्स एंड नाइट्राइट्स के रूप में जो है वो आ, क्या करते हैं, नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं। तो इस फैक्ट को आपको ध्यान रखना है कि प्लांट्स जो होते हैं वो नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स के फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, the first enzyme to mix with food in the digestive tract. तो यहाँ पर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में जैसे ही फूड हमारा इंटर करता है हमारे माउथ में, तो पहला एंजाइम कौन सा है जो फूड में क्या होता है, मिलता है। तो आपको बताया गया पहले भी कि डाइजेस्टिव डाइजेस्टिव सिस्टम में जो फूड होता है वो हमारे माउथ से ही डाइजेस्ट होना स्टार्ट हो जाता है, और वहाँ पर जो है ना जो एमाइलेज है वो सबसे पहले यहाँ पर हमारे माउथ से, हमारे सैलिवरी ग्लैंड से ये सिक्रेट होता है, और एमाइलेज जो है सबसे पहले वो एंजाइम है जो हमारे फूड में कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। Okay, question number 99, which of the following is the correct statement. तो इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। ध्यान से देखिए, आपको यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Heterotroph synthesize, synthesis their own food. क्या हेट्रोट्रोप अपने फूड को सिंथेसिस करते हैं? देखिए ये ऑप्शन गलत है, ऐसा ये कहना सही नहीं होगा। जो ऑटोट्रॉप्स होते हैं ना वो अपने फूड को सिंथेसिस करते हैं, वो अपने फूड को खुद बनाते हैं, हेट्रोट्रोप्स नहीं करते हैं। सेकंड ऑप्शन को देखें, heterotrophs utilise solar energy for photosynthesis. क्या हेट्रोट्रोप सोलर एनर्जी को यूज करते हैं फोटोसिंथेसिस के लिए? तो मैं आपको बता दूं कि हेट्रो हेट्रोट्रोप्स तो यहाँ पर फोटोसिंथेसिस करते ही नहीं है, तो सोलर एनर्जी की तो बात ही नहीं आती है। थर्ड ऑप्शन को देखें, heterotrophs do not synthesis their own food. तो ये फैक्ट बिल्कुल सही है कि जो हेट्रोट्रोप्स होते हैं ना वो अपने फूड को सिंथेसिस नहीं करते हैं। हेट्रोट्रोप्स क्या करते हैं, ऑटोट्रोप्स के जो सिंथेसाइज्ड फूड जो होते हैं उसको ही ऑब्टेन करते हैं। जैसे हम लोग जो है पेड़ पौधों के ऊपर, प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन, सी ऑप्शन है ये 99 का, ये बिल्कुल सही है। तो ये जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 100 को देखते हैं, in which of the following groups of organism the food material is broken down outside the body absorbed. अब यहाँ पर पूछा जा रहा है ना कि इनमें से वो कौन सा ग्रुप है जो क्या करता है कि फूड मटेरियल को जो है क्या करता है, ब्रोकन, मतलब अपने बॉडी के बाहर उसको ब्रोकन डाउन करता है, उसको तोड़ता है। तो अगर आप यहाँ पर पहला ऑप्शन देखें मशरूम, ग्रीन प्लांट्स, अमीबा, तो देखिए मशरूम तो यहाँ पर ये पैरासाइट जो है ना एक तरह का यहाँ पर पैरासाइट नहीं बोलेंगे, सैप्रोफाइटिक बोलेंगे इसको। तो मशरूम जो है ना ये सैप्रोफाइट है। और यहाँ पर पूछा जा रहा है, और ग्रीन प्लांट्स तो वो सिंथेसाइज करते हैं अपने ही बॉडी के अंदर करते हैं। अगर आप बी ऑप्शन को देखें तो यहाँ पर जो राइट आंसर है हंड्रेड नंबर क्वेश्चन का, ईस्ट हो गया, मशरूम हो गया, ब्रेड मोल्ड हो गया। तो ये जो है ना, ये देखिए, in which of the following groups of organism the food material is broken down outside the body absorbed. अच्छा, कि मतलब कि अपनी बॉडी के बाहर जो है उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर ईस्ट, मशरूम, ब्रेड मॉल्ट, ये सभी क्या है, ये सभी जो है वो सैप्रोफाइटिक जो है यहाँ पर जो है मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं। और ये बी ऑप्शन जो है आपका सही होगा कि ईस्ट, मशरूम और ब्रेड मॉल्ट ये सभी जो है क्या करते हैं, जो फूड जो होते हैं ना उसको आउटसाइड बॉडी ही ब्रोकन करके उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर हो गया yeast, mushroom and bread mould. Okay, next question देखिए हंड्रेड एंड वन क्वेश्चन है कि which of the following is correct sequence of parts as they occur in the human alimentary canal. तो यहाँ पर सबसे पहले ये फैक्ट आपको देखना है। तो ये वाला अगर ये हंड्रेड वन का जो क्वेश्चन है, अगर आपने फिगर को बनाया होगा, ठीक है, जो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम की फिगर को बनाया होगा, तो ये क्वेश्चन को आप अच्छे से कर सकते हैं। अगर आपने नहीं बनाया ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम को तो एक बार जो है आप ज़रूर बनाएं, ये जो है आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अगर आप हंड्रेड एंड वन नंबर क्वेश्चन को देखें तो पूछ रहा है कि इनमें से सीक्वेंस बताना है। तो देखिए पहला ऑप्शन है माउथ, उसके बाद सेकंड जो है इसमें कर दिया स्टोमक, तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि यहाँ पर स्टोमक नहीं आता है। अगर आप बी ऑप्शन को देखें तो यहाँ पर है माउथ, उसके बाद ओसोफेगस, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर जो है स्टोमक आ गया, ठीक है। तो अगर आप देखें तो लार्ज इंटेस्टाइन फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, तो ये गलत हो गया। यहाँ पर पहले स्मॉल इंटेस्टाइन आएगा फिर लार्ज इंटेस्टाइन। अगर आप डी ऑप्शन को देखें, माउथ है, फिर ओसोफेगस है, फिर स्टोमक, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन और एट लास्ट लार्ज इंटेस्टाइन। तो हंड्रेड एंड वन नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो है डी ऑप्शन है, तो ये बिल्कुल सही है। ओके, तो आपको यहाँ पर क्या करना है फ्रेंड्स, अगर आपको इस तरह के वीडियोस जो है हर चैप्टर के चाहिए, तो चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो आपका, चाहे वो एसएसटी ही क्यों ना हो या फिर साइंस का ऑल सब्जेक्ट्स हो, सारे, सारे चैप्टर्स को हम लोग एक एक करके यहाँ पर जितने भी ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चंस हैं उसको लेकर आएंगे। और साथ ही साथ आगे आने वाले टाइम में हम लोग जो है यहाँ पर कुछ टॉपिक्स हैं उसको भी कवर करेंगे। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और यहाँ पर अपने फ्रेंड को सजेस्ट कर, करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का यहाँ पर जो है भला हो सके। ओके, सो Thanks for watching, आज के लिए बस इतना ही। ओके, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और आपको क्या करना है कि आपने जितने क्वेश्चंस को आपने सही किया है uh, तो उसको जो है कमेंट में ज़रूर कमेंट करना है। uh, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आगे जो नेक्स्ट आने वाला वीडियो होगा उसमें क्या करना है आपको कि क्वेश्चंस को पॉज करके वहाँ पर देखना है कि राइट ऑप्शन क्या है और राइट ऑप्शन को अपनी कॉपी में लिखना है और एट लास्ट जो है वो कैलकुलेट करना है कि आपने कितना सही जो है आंसर किया। इससे जो है ना आपका जो प्रिपरेशन है उसमें जो है वो बहुत ज़्यादा बूस्ट होगा। तो यहाँ पर आपको कमेंट ज़रूर करना है कि आपने कितने क्वेश्चंस का सही आंसर दिया है। ओके, तो हम लोग अब आगे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।